पनोरमा ग्रुप, जो सोचता है वो करता है।
कितना अल्पसंख्यक छात्रों को तालीम दिया था, वक्फ बोर्ड की संपत्ति पर कहाँ कहाँ अल्पसंख्यक छात्रावास बनाए थे, बताना पड़ेगा उनको ना। तो Hina Shahab जा को ले जा रहे हैं तो उनके पति के मैयत में क्यों नहीं गए? ये गुनाह कबूल करिए। छूटा हुआ कारतूस कितना भी जमा हो जाए तो बड़ा कारतूस हो जाएगा वो। ये सब छूटल कारतूस है। लाना पड़ा सिवान से अवध बिहारी चौधरी को अपमानित करके। बुजुर्ग हैं तो अपमानित होइए, हम तो कब्रिस्तान दिखाएंगे, हम दिखाएंगे अल्पसंख्यकों को कि भाई मस्जिद में लालटेन जलता था, देखिए बल्ब जल रहा है नीतीश कुमार जी का। हम यह बताएंगे कि उनके तालीम के लिए क्या काम किया है। लेकिन रामबली चंद्रवंशी ने तो साफ तौर पर कहा था कि शराब के बारे में, तो उस पर मानहानि का नोटिस नहीं भेजे। हम, हम कहे कि सैलरी घोटाला कर लिए तो मानहानि का नोटिस, दारू वाला में जय जय, चुपे चाप रह गए।
नमस्कार, आप देख रहे हैं news4nation, मैं आपके साथ अभिजीत सिंह। bihar में चार सीटों पर उपचुनाव हो रहे हैं, तो वहीं मुसलमान वोटरों को साधने के लिए तमाम राजनीतिक पार्टियां हैं वो लग गई है। जहां एक तरफ राजद है जो दिवंगत शहाबुद्दीन के पत्नी और बेटे को अपने पार्टी में शामिल करते हैं, तो वहीं जनता दल यूनाइटेड ने साफ तौर पर कहा है कि जो माइनॉरिटी के लिए जो काम किए गए हैं उसको आप जनता के बीच में लाइए, उन, उनके बीच में लाइए और उन्हें बताइए। और वहीं बात करें तो प्रशांत किशोर भी कहीं ना कहीं है वो मुसलमान को वोट साधने में लगे हैं। इस पर बात करने के लिए हमारे साथ हैं जदयू के मुख्य प्रवक्ता हैं mlc neeraj kumar. bihar में क्या हो रहा है, मुसलमानों को आप लोग साधने में कोशिश लगे हुए हैं?
नहीं नहीं, मुसलमान सधने का चीज है क्या? अरे मुसलमानों को बताने की, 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 की बात कही गई है कि मुसलमान को इस बात को बताया जाए कि भाई जाएंगे ना तेजस्वी यादव, अब बालू वाला से मुक्ति मिला कि नहीं हम नहीं जानते हैं। नहीं बालू वाला फोटो दिखाए थे जिसमें कि है सुभाष यादव के प्रचार में गए थे। तो आप जाएंगे बेलागंज तो बताएंगे ना कितना कब्रिस्तान घेरे थे, पंद्रह साल में कितना कब्रिस्तान घेरे थे, कितना अल्पसंख्यक छात्रों को तालीम दिया था, वक्फ बोर्ड की संपत्ति पर कहाँ कहाँ अल्पसंख्यक छात्रावास बनाए थे, बताना पड़ेगा उनको ना। नहीं तो Hina Shahab जा को ले जा रहे हैं तो उनके पति के मैयत में क्यों नहीं गए? ये गुनाह कबूल करिए, वहां जाकर यह कबूल करिए कि हम हॉस्पिटल भी जाना हमने मंजूर नहीं किया था, हमने संवेदना के दो शब्द भी हमारे मुंह से नहीं निकल पाए थे। तो हम उम्मीद करते हैं कि इन बातों की जरूर वो चर्चा करेंगे।
लेकिन लोकसभा चुनाव में देखा गया कि Hina Shahab को अलग रखें, लेकिन अब अब अपने साथ ले आए हैं। उपचुनाव हो रहा है bihar में, कहा जा रहा है कि अब चुनावी प्रचार में तेजस्वी यादव और उसामा साथ में जाएंगे।
अरे भाई तो कौन सी बड़ी बात है ये? छूटा हुआ कारतूस कितना भी जमा हो जाए तो बड़ा कारतूस हो जाएगा वो। ये सब छूटल कारतूस है, कोई अंतर नहीं पड़ना है।
तेजस्वी यादव अब तो एम बाई समीकरण में फिर से वापस लौट गए हैं। कहा जाता था कि राष्ट्रीय जनता दल के जो ताकत है वो मुस्लिम और यादव की है, तो वापस आ गए।
एम बाई समीकरण तो इनका पंद्रह सोलह साल से कायम है, सत्रह साल से। तो क्या मुसलमान मुसलमान अब मुसलमान पहचान गया, सजग हो गया कि अब इनके चक्कर में पड़ने वाला है।
बीच में तो नहीं ना, बीच में तो नहीं रहे।
जगह जगह विरोध का सामना करना पड़ रहा है। इसका मतलब क्या है? लाना पड़ा सिवान से अवध बिहारी चौधरी को अपमानित करके, बुजुर्ग है तो अपमानित होइए, और उनका अंदरूनी मामला है, किसी का प्रचार में ले जाए। तेज प्रताप यादव को क्यों नहीं ले जा रहे प्रचार में? तेज प्रताप यादव जहानाबाद में उम्मीदवार लड़ाए थे उन्नीस में, उनका प्रभाव है तो उनको छोड़ दिए, उनको ले जाइएगा ना भाई। मैंने कोडरमा वाला में भी आप ही जाइएगा, गोड्डा भी आप ही जाइएगा, आई बगलो वाला में नहीं जाने का मना है, रोक लगा दिए हैं जा, जाने से, पुरुषार्थ को चुनौती दे दिए तेज प्रताप के या कि नहीं आप जा सकते हैं, बताइए।
बेलागंज में आपके उम्मीदवार, लेकिन आप लोग 2020 में हार गए। इस बार तो अब सीधा तौर पर देखा जा रहा है कि अब तेजस्वी यादव अपने पुराने फॉर्मूले में और लौट गए और वहां पर कहा जाता है सबसे ज़्यादा अधिक संख्या में मुसलमानों को वोट रहे हैं। और
मुसलमान की बहुतायत संख्या हमको वोट देगी काम के आधार पर, काम के बुनियाद पर, उन्माद के बुनियाद पर नहीं। हम तो कब्रिस्तान दिखाएंगे, हम दिखाएंगे अल्पसंख्यकों को कि भाई मस्जिद में लालटेन जलता था, देखिए बल्ब जल रहा है नीतीश कुमार जी का। हम यह बताएंगे कि उनके तालीम के लिए क्या काम किया है, उनके लिए जो योजनाएं चलाई गई उन लाभुकों को जाकर के हमारे कार्यकर्ता मिल रहे हैं, लाभुक से सीधा कि आपको ये लाभ कौन दिया, तो कहता है नीतीश कुमार जी ने दिया। तो हमारी उम्मीद है कि हमको वोट मिलेगा।
प्रशांत किशोर भी अब दिख रहे हैं मुसलमानों को वोट साधने में।
भाई इनका तो बेचारा का सब पकड़ा गया था, झोल झाल में पकड़ा गए पहले ही बार में। बताइए नहीं, वो डॉक्टर जितेंद्र पासवान का दिया उम्मीदवार को, वो डॉक्टर है बेचारा, वो बाप बाप किए हुए है कि हम बारहवा पास आदमी है, हमारा बारे में कह दिया कि डॉक्टर है, ये तो पहले ही बार में झोल झाल में धरा गए। देखिए नहीं, वो जो वहाँ वाला उम्मीदवार है उस पर क्या आरोप है, फोर ट्वेंटी का आरोप है। वो डॉक्टर लिख नहीं रहा है बेचारा, आई जबरदस्ती ओकरा डॉक्टर कहले है कि डॉक्टर है ये, अरे वो बेचारा फोर ट्वेंटी के उम्मीदवार हैं,
फोर ट्वेंटी उम्मीदवार दे रहे हैं।
उसके बाद धारा तीन सौ तिरसठ लगा हुआ है, उसका मतलब क्या होता है? मानसिक रूप से अयोग्य व्यक्ति का 18 साल से कम उम्र के लड़का या लड़की को बहला फुसलाकर माता पिता के संरक्षण से दूर कर देता है या उन्हें भारत से बाहर भेज देता है, उस पर धारा तीन सौ तिरसठ के तहत मामला दर्ज किया जाता है। ये लोग उम्मीदवार बना है वहां। आई कह रहे थे क्या
मेरा वो सब उम्मीदवार होगा तो बताइएगा।
ऐसा उम्मीदवार है कि कब एकदम पारस जैसा चुन के लाए हैं, तो देख लीजिए। आई बेचारा इंटरमीडिएट भी स्कूल से नहीं पास किए हैं, एन आई ओ एस से पास किए हैं। अब पे इन पर धोखाधड़ी का आरोप है, अपहरण का आरोप है, तो अब कुछ बचल है, तो के देगा ऐसा का वोट?
यानी कि तेजस्वी यादव कोई भी हथकंडे अपना ले, आप लोगों के साथ मुसलमान रहेंगे।
बिल्कुल मुसलमान, हमारी उम्मीद है कि काम की बुनियाद पर वोट देंगे। भाई कुरान शरीफ में लिखा हुआ है नशा करना गलत है, तो नशा करना गलत, शराबबंदी कौन लागू किया? नीतीश कुमार जी ने लागू किया। तो अल्लाह की बात कौन मान रहा है? नीतीश कुमार जी मान रहे हैं। मस्जिद में बिजली हमने लगाया, हदीस जिसमें पानी की चर्चा होती है, तो जल जीवन हरियाली कौन योजना लागू किया? नीतीश कुमार जी ने लागू किया। तो अल्लाह की ख्वाहिश हम पूरा कर रहे हैं, वोट का सौदागर दूसरा रहेगा।
bihar में आपने शराब की चर्चा की, bihar में शराबबंदी और इसको लेकर तो लगातार विपक्ष सवाल खड़े कर ही रहे हैं। अब लिस्ट जारी करने की बात कही जा रही है, आप लोग लिस्ट जारी करने वाले हैं कौन शराब पीता है महागठबंधन की ओर से, ये सब।
नहीं, हम भारतीय जनता पार्टी के प्रदेश अध्यक्ष ने यह कहा है कि पाँच छः सात, जैसा मैंने देखा छः सात लोगों का वीडियो जारी करेंगे। हम तो 20 कंपनी का नाम जारी कर चुके कि 46 करोड़ चौसठ लाख रुपया शराब की कंपनियों से राष्ट्रीय जनता दल ने इलेक्ट्रल बॉन्ड लिया, ये तो प्रत्यक्ष का प्रमाण है। और अब वो कोई क्या वीडियो जारी करेंगे इसकी जानकारी मुझे नहीं है, लेकिन रामबली चंद्रवंशी ने तो साफ तौर पर कहा था कि शराब के बारे में, तो उस पर मानहानि का नोटिस नहीं भेजे। हम हम कहे कि सैलरी घोटाला कर लिए तो मानहानि का नोटिस, दारू वाला में जय जय, चुपे चाप रह गए। भाई रामबली चंद्रवंशी ने आरोप लगाया था, इन्हीं के दल के एमएलसी थे ना, सदस्यता गई उसी के नाम पर।
उनकी सदस्यता चली गई,
क्या क्या बात कर रहे हैं, सदस्यता उसके नाम पर गई है।
दल विरोधी काम कर रहे थे,
दल विरोधी काम अलग है, आप पर सी, सीधा स्पेसिफिक आरोप लगाया था, तो आप क्यों नहीं उस पर मानहानि का मुकदमा किए, मानहानि का नोटिस क्यों नहीं भेजे? तो अब, अब, अब सामना करिए वीडियो का, आने दीजिए। दिलीप जायसवाल जी ने दावा किया है, तो जो कहते हैं सो करते हैं।
सही नहीं। दिलीप जायसवाल जो कहते हैं करेंगे।
हाँ एकदम पक्का पक्की, हमको पूरा विश्वास है। नर्वस नहीं करे राष्ट्रीय जनता दल का लोग, अभी तो शुरुआत है।
तो आप सुन रहे थे जदयू के एमएलसी मुख्य प्रवक्ता नीरज कुमार। इसे तमाम खबर न्यूज़ पर नमस्कार।